कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं डॉक्टर रोनक्षा आज हम ठूज़े हैल्थ टिप में बात करेंगे रेस्लेस लेक सिंड्रॉम यह जो बिमारी है बेजिकली लेक्स की बिमारी नहीं है मगर जो डिसकंफर्ट फीलिंग होती है यह ब्रेंग की वजह से होती है इसमें हम लोगने देखा है करते से सोते हैं तभी में लेक्स की मूमेंटर करते हैं इसका जो पर्मेनन्ट रीजन्स आप्目 डूध नहीं सका है मगर स्टडरी इतना मालू हुँग हो तही होने की वज़ए से हो सकती है यह बीमारी या फिर डाबेटिस या आएन डेफिसंसी या फिर वेरिगोज वीन्स पेरिफरल नियुरोपेथी प्रेगनसी जैसे कई बीमारी के साथ यह रेसलेस लेक्स हो सकते हैं इसमें होम रेमेडी काफी इफेक्टिव है जैसे कि आपको वाम और कोल्ड पैक बहुत इफेक् हो जाती है और पेशन को काफी आराम रहता है साथ में आपको वाम बात लेना बहुत ही जरूरी है इसकी वजह से हमारे मसल्स है पूरी तरह से रिलाक्स हो जाते हैं जो स्पाजम्स है जो ट्वीचिंग है मसल्स की वह भी काफी कंट्रोल में होता है अगर आप उसम सॉल्ट भी डालोगे तो उससे पेइन भी कम हो जाता है और पेशन को बहुत ही अच्छी नहीं दाती है हुमियापेथिक मैडिसीन्स फॉर रेस्लेस लेक सिंड्रॉम इसमें हुमियापेथिक ट्रीटमेंट से पेशन कंप्लीटली रिकवर हो सकता है उसमें कोई साइड इफेक्स नहीं है और यह पूरे जो मैडिसीन्स है वो नेच्रल ओरिजिन से हैं यहां हम पेशन्स की इंडिविजल कॉंस्टिटूशनल हिस्ट्री लेते हैं उस हिसाब से ह जिन्कम मेटलीगम, कोस्रीकम है, और मेटलीगम, पलंबम मैट मेट जैसी कई डिसन्स हम इनडिविजल स्ट्री जीर करने के बाद पेशन्स को अजो ऑाखरा इसे पेश्ट्स को काफी आःम रहता है और बहुत मुए 遊戲 क् longing निद आती है और यह जो मेह on पर्मेनेंट मिट जाती है सो वन्स अगें थैंक यू वेरी मैच फोर कनेक्टिग